ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल jiwanjinekiklaa में। आइए आज के इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं उर्वसी अप्सरा के पूर्व जन्म की कहानी। जी हाँ, प्राचीन काल में कश्मीर देश के देवव्रत नामक एक द्विज थे। उनके सुंदर रूप वाली एक कन्या थी जो मालिनी के नाम से प्रसिद्ध थी। द्विज ने उस कन्या का विवाह सत्यशील नामक सुंदर बुद्धिमान द्विज के साथ कर दिया था। मालिनी कुमार्ग पर चलने वाली पुंश्चली होकर के स्वच्छंदतापूर्वक इधर उधर रहने लगी। उसके घर में कामकाज के बहाने उपपति रहा करता था। सभी जाति के मनुष्य जार के रूप में उसके यहाँ ठहरते थे। वह कभी पति की आज्ञा नहीं मानती थी, सदा ही पर पुरुष के साथ रंगरलियां मनाती थी। इसी दोष के कारण उसके सब अंगों में कीड़े पड़ गए थे। उन कीड़ों से उसकी नाक, जिह्वा और कानों का उच्छेद हो गया। स्तन तथा उंगलियां गल गईं, उसमें पंगुता आ गई। इन सब क्लेशों के कारण उसकी मृत्यु हो गई। तत्पश्चात सौवीर देश में पद्मबंधु नामक द्विज के घर में अनेक दुखों से घिरी हुई कुतिया हुई। उस समय भी उसके सिर में कीड़े पड़ गए और योनि में भी कीड़े भरे रहते थे। इस तरह से तीस वर्ष बीत गए। एक दिन पद्मबंधु का पुत्र गंगा में स्नान करके पवित्र हो भीगे वस्त्र से घर आया। उसने तुलसी की वेदी के पास जाकर के अपने पैर धोए। दैव योग से वह कुतिया वेदी के नीचे सोई हुई थी। सूर्योदय से पहले का समय था। ब्राह्मण कुमार के चरणोदक से वह नहा गई और तत्काल उसके सारे पाप नष्ट हो गए। कुतिया को अपने पूर्व जन्म के दुराचरण पूर्व वृतांत याद आ गए और वह वृतांत कुतिया ने ब्राह्मण कुमार को सुनाए। तब ब्राह्मण कुमार बोले, पति का अपराध करने वाली स्त्री सैकड़ों बार तिर्योग्नि में और अरबों बार कीड़े की योनि में जन्म लेती है। यह सुनकर कुतिया बोली, दिन वत्सल, मैं आपके दरवाजे पर रहने वाली कुतिया हूँ, मुझ दिन के प्रति दया कीजिए। द्विजेंद्र में आपको नमस्कार करती हूँ। कुतिया की विनती सुनकर ब्राह्मण कुमार के पिता पद्म बंधु ने संकल्प किया, कुतिया ले मैंने द्वादशी का पुण्य तुझे दे दिया। ब्राह्मण के इतना कहते ही कुतिया ने सहसा अपने प्राचीन शरीर का त्याग कर दिया और दिव्य देह धारण कर दसों दिशाओं को प्रकाशित करती हुई ब्राह्मण की आज्ञा से स्वर्गलोक चली गई। वहां महान सुखों का उपभोग करके इस पृथ्वी पर भगवान नर नारायण के अंश से वहीं कुतिया उर्वशी नाम से प्रकट हुई। धन्य है श्रीहरि, धन्य है उनकी माया। मायापति की माया में अजय ब्रह्मांड समाया। आपकी माया का कोई भेद न पाया। नैनों में है छवि आपकी, दिव्य करो मम काया। जी हाँ, तो इस प्रकार से ये कथा रही आप सभी के लिए आज की उर्वसी अप्सरा से रिलेटेड। ऐसी ही नई वीडियो के लिए आप सभी चैनल के साथ बने रहिए। हम आप सभी के लिए नई वीडियो लेकर के इस चैनल के माध्यम से आते रहते हैं। तब तक आप सभी बने रहिए। विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ खुश रहें, स्वस्थ रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।